तो हाजी क्या हाल चाल तो भाई आज मैं करने वाला हूँ दो स्मार्टफोन के बीच कमपेरीजन पहला है स्मार्टफोन जो भी हाली में लॉंच हुई है नाम है IQZ9S Pro जिसकी स्टाटिंग प्राइज है 25,000 रुपीज और इसी को टक्कर देने के लिए exact same processor के साथ आती है बट 7,000 रुपे एक्स्ट्रा प्राइज लेती है जिसका नाम है Motorola Age 50 Pro जिसकी चाटिंग प्राइज है 32,000 रुपीज जिए आँ देखेंगे तो 7,000 रुपीज का ही अंतर है तो क्या 7,000 रुपे बचा के IQ Z9S Pro के तरफ जाना सही देगा या फिर 7,000 रुपे अपन लगा कर Motorola Age 50 Pro के तरफ जाना सही देगा कौन सा मतलब पैसा वसुल होने वाला है पैसा मतलब वेश्ट करना चाहिए या कि सेविंग करना चाहिए सब बताएंगे और आपके लिए बेस्ट स्मार्टफोन कौन से होने वाले है जल्ले से वीडियो कर लाइक आके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि आपके लिए फ्री होती है मुझे तोरी सी बेनेफिट मिल जाती है खैर मैं हूँ आपको दोस्त और होस्ट अनूप आप देख रहे हैं खुटका टेक चैनल टेकनो अनूप क्योंकि आप हैं तब ही तो गया हूँ तो हाँ देखते कि आफ कि इस वीडियो में बाजी कोन मारती है aha आईक्यू या फिर मोटरोला चलिए शुअ करते हैं बेल्ड क्वालिटी से दोस्तों बात करें बेल्ड क्वालिटी की तो दोनों एग्जेक्ट सेम बेल्ड क्वालिटी के साथ आती है जी हाँ दो टाइम की build quality देखने को मिलीगी, plastic back और एक होगा leather back के साथ, plastic frame देखने को मिलेगा IQ में, but aluminium मिलेगा frame आपको motorola में, आप दोनों में glass front देखने को मिलता है, तो aluminium frame देखके आपको motorola थोड़ा सा बाजी तो मार रहा है, but दोनों में ही front में कि जिसकी protection है, तो दोनों में exact same है, Corning Gorilla Glass 5 का protection, नेकिन phone का weight थिकने से IP की बात करें, तो IQ की weight है 185 gram, तो motorola का है 186 gram, IQ की थिकने से 7.5 mm, तो motorola का थिकने से 8.2 mm, वही IQ मिलता 64, IP की rating वही motorola मिलता है, IP 68 की rating, तो देखा देखकर तो दे रही है, लेकिन भाई, IP के मामले में motorola आगे, तो overall देखेंगे, तो motorola बा बाजी मार रही है, build quality के मामले में, बट दिखने में कौन सा best है, इस मामले बाजी कौन मालेगा, IQ या motorola, चलिए बात करते हैं, design की, दोसो design की बात करें, तो आप back side देखेंगे, IQ में आपको डूल camera की housing मिलती है, लेकिन motorola में triple camera की housing मिलती है, दोनों में LED face available है, दोनों की अ अब body to ratio मिलती हैं, वेजस और चीन पतली से देखेंगे मिलती है, बट colors की बात करें, तो IQ केबल दो ही color के साथ available है, white और orange, white जो है वो plastic build है, orange जो है आपको लेजर बेके साथ देखेंगे मिलती है, बट मोटोला में options अच्छे हैं, पहला है lux lavender, दूसरा है black beauty, फिर है moonlight purel, ए अब देखा जाए, colors के जादे options आपको मोटोला मिलती है, that's why आपको selection करने का options जादे मिलता है, मोटोला के पास, तो मोटोला बाजी मारती है, यहाँ पर है colors के मामले में, बट भाई, content consume के मामले में बाजी कौन मारती है, IQ या मोटोला, कौन सा smartphone लेके content consume करने में best होने वाल के 10bit का P OLED panel, वही IQ मिलता 2392 x 1080 pixel की screen resolution, मोटोला मिलता 2712 x 1200 pixel की screen resolution, वही यह 20 शो का spec ratio, वही आईः की अधी 388 ppchild density, तो मोटोरा मिलता 2446 pp記 heavenly heavenly earthly vic मिलता है 240hz की touch sampling rate तो मोटरोल मिलता है 480hz की touch sampling rate वहीं दोनों में ही आपको HDR 10 Plus और Widevine L1 के support देखने को मिल जाते हैं देखिए देखा जाए तो Full HD आपको मिलता है IQ में बट 1.5 एक display मिलती है मोटरोला में जिसकी pixel density अच्छी है IQ comparison में मोटरोला में देखिए आप content consume करेंगे उसे दोनों में आप HDR content लगार के देख सकते हैं Amazon YouTube पर तो जो content consume करेंगे तो pixel clarity आपको मोटरोला मिलने वाली है brightness ठीक है 2000 ना enough हो जाता है 45 कोई मतलब कर नहीं है जादे हो जाता है 2000 जो है दोनों के देखा जा brightness अच्छी है इंदोर आपको visibility में कोई दिक्कत नहीं है बट social media page score करेंगे गेमिंग करेंगे तो ज्यादा समूत्र साब को मोटरोला में ही नजर आने वाला क्योंकि जो refresh रेक्टर से में कॉमडेशन शांदार को मोटरोला नहीं मिलती है याने की content consume के मामले में मोटरोला बाजी हमारा देखा जो ओवर अभी मोटरोला ही बाजी मार रही है तो सवाल है की भाई साब जो गेमिंग एमिंग करेंगे और बाकी सब चलाने के लिए दिमाग कौन सा यूज़ किया गया है इस मामले बाजी कौन मारती है आईको या मोटरोला चलिए बात करते हैं परफॉर्मेंस की दोस्तो परफॉर्मेंस की बात करें दोनों में ही एक्जेक्ट सेम प्रोसेसर यूज़ किया गया है दोनों ही स्मार्टफोन को शक्ति देती है क्वाल को सेच्टने आप ड्रगन 7 जैन 3 प्रोसेसर अच्छी प्रोसेसर है कोई खराब नहीं है लेकिन आईको जिस प्राइस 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 का support अच्छा मतलब provide कर आए गया जाकि ही चांस कम देखों मेरे बट कितना powerful है चलिए नजेद आल्टेस के रॉस मिलता है 4 cortex a715 जो कि 2.63 गीगाहर सक्लाइक किया गया है वह 4 cortex a510 जो कि 1.8 गीगाहर सक्लाइक किया गया है तो देखिए जाब performance ठीक है performance से कोई दिक्कत नहीं आएगी performance ठीक है बार प्राइस थोड़ा सा हाई लगा मुझे मोट्रू लगा बता हुआ आगे गेमिंग ने अराम सब 60 एपस ने कर साथ मिलता है अडरीनो 720 जीप्यू साथी एर्पीटीज पोर एक्स्तेम यूफएस 2.2 वाले स्टोरेज देखना मिलती है यह थ्वासना दिल तूड़ गया मतब री राइट की साबको डिसेंट मिलने वाली है आट 5G बैंड है तेरा 5G बैंड मतब आठ आप आइक्थमि बात करें तो भाई IQ में देखने को मिला है आठ लाकी 60,000 वाई मोडर जादे है आठ लाक könnte ने स अजार तो देखा जाए compare करेंगे तो भाई दोनों exact same मतब आपको देखने को मिलता बट जब gaming करेंगे न तो आपको मज़ा IQ में ही देखने को मिलेगा हीट चांसे बहुती कम देखने को मिला है यहाँ पर motor थोसा हलका सा हीट हुआ है gaming के मामले में बट देखा जाए दोनों सही है लिगी gaming के मामले खाए तो Motorola के जगा IQ ठीक है यहाँ पर performance अच्छा दिया है हाँ अब सवाल है कि image करेंगे, video record करेंगे, selfie लेंगे इस मामले में बाजी कौन मारती है IQ या फिर Motorola प्रोसेसर तो same है चलिए बात करते हैं कैमरा की दोस्तों कैमरा की बात करें तो दोनों मिलते हैं 50MP के main sensor OIS support के साथ बट IQ मिलता Sony IMX882 sensor वहीं Motorola में Omnivision sensor यूज किया गया है वहीं IQ मिलता 8MP का Ultra Wide Angle Lens Sony IMX 355 sensor वहीं Motorola मिलता 13MP का Ultra Wide Angle Lens 10MP का Telephoto Lens OIS support के साथ 3X Optical Zoom सपोर्ट करती है अब यही कैमरा आपको आने वाले Motorola H50 Neo में देखने को मिलेगा बट यह है कि इस प्रोसेसर जो यूज कहता है तो और अच्छा प्रोसेसर यूज करता तो और अच्छे से quality निकर सामने आती बट compare करेंगे तो Motorola का ही आपको camera quality अच्छी नज़र आती है निकर दोनों में 4K 60, FH 1080, 240 रिकॉर्ट कर सकते हैं तो camera के मामले में कहने कहीं Motorola ही ठीक है निकिन फ्रंट की बात करेंगे आपके खूब सुरा चाहिए रिल सुखाने के लिए IQ मिलता है 16MP का selfie camera निकिन हाँ प्रोसेसर और अच्छा होता नो डाउट कैमरा और अच्छा काम कर जाता बट सवाल है कि दोनों ही smartphone चाने के लिए किता है mh के बैटरी मिलेगी चलिए बात करते है बैटरी की दूस्तों बैटरी की बात करना तो IQ मिलता है 5500 mh की बैटरी वहीं Motorola मिलता है 4500 mh की बैटरी वहीं IQ मिलती 80W की charging support बट Motorola में 2 टाइप का मिलता है एक मिलता 68W की और दूसरा है 125W की charging support वहीं 50W की wireless 10W की reverse wireless charging support अब भाई Motorola में 2 टाइप की मिलती charging support बट variants अलग-अलग है वह आपको बताऊंगा प्राइस सेगेमेंट पे पता चल जागा आपको बट भाई साल देखिए यहाँ पर ना सब को ना backup चाहिए charging speed से compromise किया जा सकता और 68W खराब नहीं है बट यहाँ पर देखा जाए बैक अप के मामले में यहाँ पर IQ आगे है यहाँ पर मोटरों को देना चाहिए जाधा नहीं यहाँ पर यह मोटरों वाले कंजूसी तो कर देते हैं बैक अप के मामले में IQ आगे निकल जाता है अब बात करें इसके sensor security privacy की नो डाव दोनों ही मिलते है अंडर डिस्टर फिंग अप्रिंस सेंसर फेसोलो का उप्शन डेफिनिटी मिलते है सेंसर में साइस सेंसर मिलते है अप बात करें सौट्वेर की दोस्तों दोनों ही मिलते है लेटेस एंडरॉइड 14 को उपर आउट आफ डिवर साथी फंटर्च OS 14 मिलते है IQ में वहीं हेलो युआ मिलती है मोट टूला में थोरे मोरे आजकर ब्लॉट डेफने को मिल रहे है नेकि नीटन के लिए कोई दिक्कत नहीं है IQ मिलते हैं 2 साइड का एंडरॉइड 3 सार की सेक्रिटी पैच अपडेट बट मोट टूला में 1 सार एक्ष्टा मिल जाता है 3 सार एंडरॉइड 4 सार सेक्रिटी पैच अपडेट इस मामले में तो भाई मोट टूला आगे है अब सवाल है कि भाई सार दोनों के इस मार्फों की मतलब वेडियन्स के प्राइस क्या क्या है और क्या ओफर्स है चलिए बात करेंगे उससे पर जल्दी से अपने टार्गेट है केबल 200 लाइक टार्गेट है पहुंचा दीजे शेर किजिए अपने फ्रेंड और फेमिर साथ चैनल परिवाए है सब्सक्राइब करें वेडियन्स को ज़रूर आउं किजिए आपकरें फ्री होती है मुझे थोर इसी बेनिफिट मिल जाती है खेचलिए बात करते है Variance और प्राइस की वेडियन्स और प्राइस ऊफर सब की तो IQ की जो है देखा जाद histó तीन वेडियन्स में एबलेबल है पहला है 8 plus 1, 28 24,999 8 plus 2, 56 26,999 12 plus 256, 28,999 बट यह दि आपके पास ICICI और HDFC बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो आपको और मिल जाए यह टोटल 6,000 का discount मिल जाता तो बहुत सस्ता हो जाता है IQ का लेकिन भाई साब वही compare करेंगे Motorola H50 Pro की ना तो केबल दो ही variants में available है और दो ही variants के अलग-अलग charging support है पहला है 8 plus 256 68 watt की charging आती है 31999 वह 12 plus 256 जिसमें 125 watt की charging support के साथ आती है 35999 तो यहाँ पर दो option मिल जाते हैं जीने भाई चाहिए 125 watt का थोचा पैसे और दीजिए यहाँ पर थोचा मनद फसा दिया गया है अब जिसे भाई जादे variants के options चाहिए मतलब यह higher variants का तो आपको ना चाहके भी आपको बात करते हैं conclusion की देखिए compare करे conclusion पे ना तो आपको easily समझ में आ जाएगा देखिए build quality के मामले में तो Motorola बाजी मार रही है बाद design सबकी अपनी अपनी perspective होती है हमें पूछेंगे तो IQ की design अच्छी लगती है नया design अच्छा लग रहा मुझे पैसे बचाने है पैसे बचाने भी चाहिए पैसे बचाके अधि आपको all-rounder smartphone लेने इन दोनों ही smartphone के भी चाहिए तो फिर IQ Z9S Pro ले सकते है otherwise आपको थोड़ा सच जादे पैसे खर्च करने है पास charging support चाहिए content consume आपका main important है तो फिर आप Motorola S50 Pro तरफ जा सकते है camera भी अच्छा है बट मेरे एक suggestion रहेगा आप सबका आप लोग वेट कर लीजे September start होई चुका है आज से ज्यादा नहीं है 14 नहीं बचे हुए 15 September से sales शुरू होगी flip card की और Amazon की तो और discount देखने को मिल जाएंगे हो सकता है जब को आज पैसे है 35,000 रूपे है तो आपको Realme GT60, i1 Plus के स्मार्टफोन के इसी प्राइस रेंज में देखने को मिल सकता है कई सारी स्मार्टफोन ने IQ भी है तो मैं को वेट कर लीजे sale तक का, sale आने जिए उसके बाद ही आप decide करिए लिए यही दो इस स्मार्टफोन को तब जाना है तो भाई साब यही आप लोग में से यही दोनों स्मार्टफोन से लेना चाहते है तो आप लोग किसके तगार चाहेंगे बताए कमेंट करके, कमेंट जरू किजिएगा कमेंट करेंगे, तभी आप पैसे कमा सकते हैं कि Monday to Saturday even Sunday के वीडियो में जो कमेंट करेंगे उसे भी पिक किया जाता है विनर और विनर का नावे नाउस किया जाता है एक, दो हो सकते, आपके उपर जितना प्यार बरसाएंगे उसे चांसे इंक्रीज होते हैं क्या प्राइस बनी होगी, क्या कैसे क्लेम करना सब बता जाता है, इसे किया तक कमेंट करिए प्यार बरसाएंगे, कि अगला नंबर आपको तो नहीं है और दो सुले के टार्गेर पहुंचा ज़िए सब्सक्राइब भी कर लिजे, चले फिर मिलते हैं अगले वीडियो में ने टापिक सार, तब तक के लिए जैहिन जवारत झाल, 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